बिहार के दो प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव मीडिया कर्मियों से मुखातिब हुए मीडिया कर्मियों से बातचीत करने के दोरान उन्होंने बिहार के कानून विवस्था को ले करके मुख्यमंतरी नीतीश कुमार पर जम कर निशाना साथा तो वहीं जब उनसे योगी मॉडल के बार में पूछा गया तो उन्होंने साफ तोर पर कहा कि बिहार में मुख्य मंत्री लाएक कोई चहरा ही नहीं है बीजेपी के पास इसलिए बीजेपी ऐसी बात कर रही है साथी साथ तेजस्वी अदव ने कहा कि जीत का दावा तो सभी पार्टिया करती है ये तो नतीजे तैकरते हैं और क्या कुछ कहा तेजस्वी अदव ने एक बार आप खुछ सुने है दावा तो सब लोग करता है लेकिन महाल जो है जो जन प्रतिनिधी इसमें वोटर होते रहे हैं वो लोग मौजूदा सरकार से बड़े नाखुष हैं अगर वाड सदस्यों की अगर बात की जाए तो उनसों योजना जो है सरकार दे च्छीना है तो इस बात को लेकर के अपने विचार धारा के लोग जो हैं बड़ी संक्या में चुनाओ जीत कर क्या है जो हमारे अपने समीकर अंक्या है तो इसके तहत हम कह सकते हैं कि राश्टी जनते अदल जो है सबसे ज़्यादा सीटे जीतेगी कोई काम नहीं हो रहा है जितने बैठके होती है केवल दिखावटी होती है किसी पर कारवाई नहीं होती और आप देख रहे हैं हम तो पहले भी कहते रहे हैं बिहार में हर चार घंटे पे बलतकार होता है हर पांच घंटे पे हत्या होती है कोई सुनने वाला नहीं है और जब मुख्यमंतरी खुद सुरक्षित नहीं है कोई उनके घर में जाके कोई घुसा मार दे उस पे भी किसी बड़े अधिकारी पर करवाई हुई हो तो बता दो हमने दावा किया था कितनी बड़ी घटना है मुख्यमंतरी को कोई जाके घुसा मार दे और किसी अधिकारी पर करवाई ना हो छोटे मोटे सिपाही उपर निलंबन निलंबित कर दिया जाता है लेकिन बड़े जो अधिकारी है इनका मन इसलिए तो बढ़ रहा है आप बता है कशिएगा नहीं टाइट नहीं कीजएगा तो वह तो मनमर्चे के लिए अपने आपको यानि काबिल नहीं समझते बिहार के दो उपमुक मंत्री यानि अपने आपको काबिल नहीं समझते तो अगले बार जो विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है बिहार में बीजेपी का मुक्ष मंत्री का कोई चेहरा ही नहीं है क्योंकि यहां कोई काबिल ही नहीं है यानि ये बीजेपी वालों ने साबित कर दिया फिलाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ देशवा न्यूस पर अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले साथ ही हमें फेस्बुक पे लाइक करें और हमें ट्विटर पर फॉलो करें धन्यवाद